तो हेलो गाइस, इस वाले वीडियो में हम btth के episode 88 की पार्ट 2 को एक्सप्लेन करने वाला हूँ। और अगर आपने पिछले वाले पार्ट नहीं देखे तो जाकर के जरूर से देख लेना है, मैं लिंक वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। तो चलिए बिना कोई बकवास किए बढ़ते हैं हम वीडियो की तरफ। जैसा कि हमने पिछले एपिसोड में देखा था कि वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट ने अपने बड़े बड़े नाखून वाले पंजे से Xiao yan के गर्दन पर अटैक कर दिया था, जिसे देखकर Xiao yan ने अपनी बोन विंग्स की मदद से वहां से बहुत ही ज्यादा तेजी से डिसअपियर हो गया था। और Xiao yan को वहां पर से थंडर के स्पीड से डिसअपियर होता देखकर सभी के लोग पूरी तरीके से हैरान हो गए थे। और अभी वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट के सामने Xiao yan का आफ्टर इमेज रह चुका था और उस वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट का हाथ Xiao yan के आफ्टर इमेज के आर पार हो जाता है, लेकिन अभी वो Xiao yan नहीं था। और जब वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट ये देखता है तो वो हैरान होकर कहता है कि कोई शक नहीं, मेरा फैंग जैंग और मेरे वो दो एल्डर तुम्हारे हाथों मारे गए हैं। तुम्हारी ये स्पीड वाकई में ही किसी भी इलाइट दोजम लेवल के एंसेस्टर को किल करने के लिए काफी है और तुम्हारी ये स्पीड को देखकर मेरा इंटरेस्ट तुम में और भी ज्यादा बढ़ गया है। और इधर दूसरी तरफ सभी के स्टूडेंट Xiao yan को आसमान में बड़े गौर से देख रहे थे, जिसके बैक पर अभी के लिए बोन विंग्स थे जो कि क्रिस्टल कलर के थे और वो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत और प्यारे लग रहे थे। और वही सभी की लड़कियां Xiao yan को देखकर Xiao yan पर मर रहे थे, क्योंकि वो सभी की लड़कियां Xiao yan को अपने सपनों का शहजादा समझ रही थी। लेकिन अभी के लिए Xiao yan उनके सपनों का शहजादा नहीं बल्कि एक ऐसा शहजादा था जिसके पास बहुत ही ज्यादा पावर भी थी, जो कि किसी भी शहजादा के पास नहीं होती। अब वुहा और साओबू कहती है कि ये लड़का हमेशा ही दूसरों को ऐसे ही सरप्राइज करता रहता है। अब इधर वुजिया हुआ उसे कहती है कि ये वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है और मुझे नहीं लग रहा कि Xiao yan और उसके साथ ये व्हाइट हेयर लेडी मिलकर भी इस वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट को इतने इजीली हरा देंगे, इसलिए हुआ हमें हर सिचुएशन के लिए पहले से ही प्रिपेयर होना होगा। अब इधर आसमान में लिटिल फेरी डॉक्टर Xiao yan के पास से पेयर हो जाती है और अभी के लिए लिटिल फेरी डॉक्टर ने वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट के सभी के चालाकियों को समझ गई थी। और इधर वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट Xiao yan और लिटिल फेरी डॉक्टर को देखते हुए उन दोनों की तरफ बढ़ने लगता है। अब जैसे जैसे वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट Xiao yan और लिटिल फेरी डॉक्टर की तरफ बढ़ रहा था, वहाँ का टेम्परेचर बहुत ही ज्यादा माइनस डिग्री में जा रहा था और वहाँ पर ठंड बहुत ही ज्यादा बढ़ चुकी थी, जिसकी वजह से सभी के लोग सर्दी की वजह से कांपने लग गए थे। अब ये देखकर लिटिल फेरी डॉक्टर बहुत ही ज्यादा हैरान हो गई थी और वो अभी के लिए बहुत ज्यादा परेशान भी हो गई थी, क्योंकि जब उसने देखा कि वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट सिर्फ अपनी दावकी के हेल्प से ही वहाँ के सारे टेम्परेचर को कंट्रोल कर रहा है, तो वो सोचती है कि लगता है कि इसकी स्ट्रेंथ सेवन स्टार दोजोंग लेवल पर पहुंच चुकी है और ये मुझसे दोजोंग लेवल में सिर्फ तीन स्टार आगे है और ये इतना बड़ा गैप है कि मैं अपनी फुल बिजनेस बॉडी को यूज करके भी इस गैप को फुलफिल नहीं कर सकती। और अभी के लिए लिटिल फेरी डॉक्टर को यकीन नहीं थी कि वो वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट को हरा भी पाएगी कि नहीं। और फिर वो सोचते हुए कहती है कि आज मुझे ऐसा लगता है कि Xiao yan भी इस वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट को हराने में पूरी तरह कॉन्फिडेंट नहीं है और मुझे लगता है कि आज हमें पूरी लिमिट तक इस वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट से फाइट करनी होगी। अब इसके साथ ही लिटिल फेरी डॉक्टर आगे बढ़कर बहुत ही तेजी से वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट पर अटैक कर देती है। और अभी के लिए लिटिल फेरी डॉक्टर ने पहले वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट पर अटैक इसलिए किया था क्योंकि वो जानती थी कि Xiao yan इस बंदे से फाइट करेंगे तो वो सीरियसली इंजर्ड होकर मर भी सकता है, इसीलिए लिटिल फेरी डॉक्टर ने आगे बढ़कर पहल की ताकि Xiao yan इसे डायरेक्टली फाइट ना करे। अब जैसे ही wall ground demon ghost little fairy doctor को अपने ऊपर अटैक करता हुआ देखते हैं तो वह भी अपनी किसी फॉर्मेशन का यूज करता है जो कि थी थाउजेंड इल्यूजनरी आइस स्पाइक्स। और इस फॉर्मेशन का यूज करते ही उसकी फॉर्मेशन में से बहुत सारी आइस क्रिस्टल बाहर निकलकर Xiao yan और लिटिल फेरी डॉक्टर पर अटैक करना स्टार्ट कर देते हैं। और अगर इस क्रिस्टल में से एक क्रिस्टल किसी एक दुवांग लेवल के एक्सपर्ट को लग जाता तो वो वहीं पर किल हो जाता।
अब ये चीज देखकर लिटिल फेरी डॉक्टर बहुत ज्यादा घबरा गई थी और वो अपनी पॉइजनस दावकी से एक बहुत ही स्ट्रॉन्ग सील बना लेती है। और जैसे ही वो ice crystal little fairy doctor की सील से टकराती है तो वो आइस क्रिस्टल वहीं पर खत्म हो जाता है। और वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट का ये अटैक लिटिल फेरी डॉक्टर पर फेल हो गया था, लेकिन वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट यहीं पर नहीं रुकता। जो आइस के क्रिस्टल टूट कर बिखर गए थे उससे वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट एक बहुत बड़ी स्वाड बना लेता है। और अभी के लिए वो जिस फॉर्मेशन का यूज कर रहा था वो थी आइस कंडेंसेट स्वाड स्किल। और जैसे ही वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट अपनी उस बड़ी सी स्वाड से लिटिल फेरी डॉक्टर पर अटैक करता है तो लिटिल फेरी डॉक्टर की वो सील टूट कर वो बड़ी सी स्वाड बड़ी तेजी से लिटिल फेरी डॉक्टर की तरफ बढ़ने लगता है। और जब लिटिल फेरी डॉक्टर उस स्वाड को बड़ी तेजी से अपनी तरफ आता हुआ देखती है तो वो बहुत ही ज्यादा घबरा जाती है और वो जल्दी से अपनी किसी एक फॉर्मेशन का यूज करती है जो की थी एरोडिंग पॉइजन डिमन हैंड, जिससे कि उसकी दावकी से एक बड़ा सा पर्पल कलर का हाथ बन जाता है और वो अपनी बड़ी सी पर्पल कलर की हाथ से उस स्वाड को रोकने लगती है। अब जैसे ही लिटिल फेरी डॉक्टर की वो बड़ी सी पर्पल कलर की हाथ और वो बड़ी सी स्वाड आपस में टकराते हैं तो लिटिल फेरी डॉक्टर अपनी उस बड़ी सी पर्पल कलर की हाथ को ब्लास्ट कर लेता है, जिससे कि लिटिल फेरी डॉक्टर की वो बड़ी सी दावकी से बना हुआ हाथ खत्म हो जाती है और वो वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट की वो बड़ी सी स्वाड भी टूट जाता है। लेकिन वो स्वाड के टूटने से जो आइस निकली थी वो किसी नुकीले तीरों में बदल कर लिटिल फेरी डॉक्टर के पीछे पड़ जाती है। अब लिटिल फेरी डॉक्टर उस आइस बुलेट को डॉज करने की बहुत ही ज्यादा कोशिश तो करती है, लेकिन वो बहुत ही सारे थे जो कि लिटिल फेरी डॉक्टर को हर तरफ से घेर लेते हैं और वो ice bullet little fairy doctor के बॉडी पर हर तरफ से अटैक कर देते हैं। अब little fairy doctor all ground demon ghost के उन आइस ब्लेड अटैक से काफी ज्यादा इंजर्ड हो गई थी और उसकी जख्मों से खून भी निकल रहा था। अब आसमान में इस तरह की खतरनाक फाइट को देखकर सभी के लोअर स्टूडेंट्स बहुत ही ज्यादा घबरा चुके थे। अब लिटिल फेरी डॉक्टर की जख्मों से खून निकलता देखकर वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट अपने आइस ब्लेड से लिटिल फेरी डॉक्टर का खून साफ करके उन आइस ब्लेड को वापस से अपनी बॉडी में डाल लेता है और अभी के लिए वो आइस ब्लेड किसी ब्लैक एयर में कन्वर्ट होकर उस वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट के बॉडी में वापस गई थी। अब इसके साथ ही wall ground demon ghost little fairy doctor से कहता है कि तुम इतनी सी एज में दो लेवल के फोर स्टार पर पहुंच गई हो, मैं इस पर काफी ज्यादा शॉक्ड हूँ और हैरान भी। अब इसके साथ ही फिर से wall ground demon ghost little fairy doctor से कहता है कि लेकिन फिर भी तुम अभी भी अपनी इस स्ट्रेंथ के साथ मेरे से मुकाबला नहीं कर सकती और अगर अभी के लिए तुम चाहो तो इस फाइट को छोड़कर यहाँ पर से जा सकती हो। मैं गारंटी देता हूँ कि मैं वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट तुम्हें जरा सा भी हार्म नहीं करूंगा। जिस पर little fairy doctor wall ground demon ghost का मजाक उड़ाते हुए कहता है कि तुम बिल्कुल बच्चों वाली बातें कर रहे हो। अब लिटिल फेरी डॉक्टर की ये बात को सुनकर वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट की पूरी तरीके से फट जाती है और उसकी पेंट भी गीली हो गई थी, क्योंकि वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट ने Xiao yan के हाथों में कुछ बहुत ही ज्यादा खतरनाक अटैक को सेंस किया था। अब जैसे ही वो Xiao yan की तरफ देखता है तो हम देखते हैं Xiao yan के हाथों में एक हैंड सील वो, जो कि अभी भी Xiao yan उस हैंड सील को प्रिपेयर कर रहा था और ये हैंड सील वॉल कुछ नहीं बल्कि ये सी फ्लिपिंग सील थी। अब इससे पहले कि वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट कुछ कह पाता, Xiao yan उसी वक्त ही अपनी गॉड सी स्किल की सेकेंड फॉर्म सी फ्लिपिंग सील से वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट पर अटैक कर देता है। और अभी Xiao yan जानता था कि वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट को मैं किसी आम सी दाव स्किल से नहीं हरा सकता, इसलिए Xiao yan ने बहुत ही ज्यादा ruthless attack wall ground demon ghost के लिए तैयार करके रखा हुआ था और Xiao yan के लिए ये सब लिटिल फेरी डॉक्टर की हेल्प से ही मुमकिन हो पाया था, क्योंकि उसी ने ही वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट को इतनी देर तक डिले करके रखा हुआ था। अब इधर Xiao yan के हाथ में इस ग्रीन एनर्जी को और एक बड़े से हैंड प्रिंट को देखकर वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट ने पेंट में ही हक दिए थे और वो कहता है कि सिर्फ फोर स्टार दोहुआंग लेवल पर होने के बावजूद इस लड़के ने इतनी ज्यादा पावरफुल अटैक को कहां से अनलिश किया, जो कि कोई दोहुआंग लेवल के पिक का एक्सपर्ट भी अनलिश नहीं कर सकता। ये लड़का बिल्कुल वैसा ही है जैसा कि मुझे हैंडफैंग ने बताया है। इसके पास वाकई में ही बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग दाओ स्किल मौजूद है। लेकिन बात जो भी हो, अगर उसे लगता है कि ये मुझसे इसे जीतना चाहते हैं तो, तो ये उसकी गलत फैमिली है, ये दिन में ही अभी के लिए ख्वाब देख रहा है। अब इधर Xiao yan अपनी उस सी फिलिपिंग सील से ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट पर अटैक कर देता है और एक बड़ा सा hand print all ground demon ghost की तरफ लाइट की स्पीड से जाने लगता है। और इस हैंड प्रिंट को कोई भी दूसरा एक्सपर्ट अच्छे से देख ही नहीं पाया था क्योंकि उसकी स्पीड ही बहुत ही ज्यादा थी। लेकिन ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट जैसा दोजोंग लेवल का एंसेस्टर उस हैंड प्रिंट को अपनी तरफ आता अच्छे से देख पा रहा था। और अभी के लिए ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट Xiao yan की इस अटैक को सीरियस ही नहीं लेता और ना ही वो डॉज करने की कोशिश करता है क्योंकि वो खुद को बहुत ही महान समझ रहा था और उनके नजरों में कोई भी दो वन लेवल का एक्सपर्ट बिल्कुल भी मायने नहीं रखता था। अब जैसे ही Xiao yan की सी फिलिपिंग सील की वो बड़ी सी farm all ground demon ghost की बहुत ही ज्यादा नजदीक जाती है तो, तो all ground demon ghost actually में अब समझ जाता है कि ये मेरे बाप ने अटैक की है, ये बहुत ही ज्यादा स्ट्रॉन्ग है। और इसके साथ ही जल्दी से ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट अपनी दावकी को अनलीज कर लेता है ताकि वो उस अटैक को रोक सके। अब जैसे ही ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट की दावकी और Xiao yan की सी फिलिपिंग सील की फार्म आपस में टकराती है तो वहां पर बहुत ही बड़ा एक्सप्लोजन होता है, जिसे देखकर सभी के लोग हैरान हो गए थे और वो कहते हैं कि क्या ये वाकई में ही कोई दोवांग लेवल का एक्सपर्ट इस तरह की अटैक को अनलीज कर सकता है जिसमें कि इतनी ज्यादा मिस्टीरियस पावर छुपी हो। और Xiao yan ने अभी जो ये अटैक किया था उसके वजह से Xiao yan का रंग पीला पड़ गया था, लेकिन अभी के लिए Xiao yan पूरी तरीके से एडजस्ट नहीं था हुआ। अब इसके साथ ही लिटिल फेरी डॉक्टर Xiao yan से कहती है कि तुम्हारा यह अटैक बहुत ही ज्यादा पावरफुल था, लेकिन अभी भी ये इम्पॉसिबल है कि वो बुढ़ा ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट इस अटैक से हार जाए। जो सुनकर Xiao yan भी हाँ में सर हिला देता है क्योंकि वो जानता था कि वो अपनी इस अटैक से किसी भी दोवांग लेवल के एक्सपर्ट को किल तो कर ही सकता है, बल्कि वो इवेंट के किसी भी इलाइट दोजंग लेवल के एंसेस्टर को भी हरा सकता है। लेकिन अगर बात की जाए ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट की, जो कि एक इलाइट सेवन स्टार दोजंग लेवल का एंसेस्टर है, उसको हराना इस अटैक से बहुत ही ज्यादा मुश्किल है। अब इधर आसमान में इतनी ज्यादा एनर्जी की फ्लक्चुएशन को देखकर सभी के लोग और स्टूडेंट्स पूरी तरीके से हैरान थे और वहां पर अभी सभी के स्टूडेंट्स Xiao yan को किसी लेजेंडरी कैरेक्टर की तरह देख रहे थे और उसके लिए बहुत ही ज्यादा रिस्पेक्ट शो कर रहे थे। अब इधर हम देखते हैं ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट को जो कि अपनी एनर्जी की बैरियर को हटाकर खुद को शो करता है। और जब Xiao yan और लिटिल फेरी डॉक्टर ऑल ग्राउंड demon ghost को देखता है तो वो हैरान होकर कहता है कि ये हरामी बुड्ढे को अभी तक कुछ भी नहीं हुआ है। अब इसके साथ ही हम देखते हैं ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट को जिसको कि Xiao yan के अटैक से कुछ भी फर्क नहीं था पड़ा और इवन कि उसके कपड़े भी नीट एंड क्लीन थे, वो Xiao yan के अटैक से जरा सा भी नहीं थे फटे। अब इसके साथ ही ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट Xiao yan से कहता है कि क्या तुम्हारी यही सपोर्ट है क्या? अगर ये बात है तो आज मैं तुम्हें मारकर अपने फैंग जैंग और अपने बाकी की दो एल्डर्स का बदला लूंगा। और अब इसके साथ ही हम देखते हैं ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट के हाथों को जो कि वो जल्दी से बिना किसी को दिखाए बगैर ही अपनी हाथों को अपनी कमर के पीछे बांध लेता है। और हम देखते हैं ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट के पीछे उसके हाथ को जो कि बहुत ही ज्यादा कांप रहे थे और उसके हाथ से बहुत ही ज्यादा खून भी निकल रहे थे। और अभी के लिए ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट ने अपने हाथों को अपने स्लेब में छुपा कर रखा हुआ था ताकि वो किसी को अपना हाथ सुहाना करवा सके और कोई भी ये ना कह सके कि ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट एक दोवांग लेवल के एक्सपर्ट से अपना पिछवाड़ा फरा लिया जिसमें से कि खून भी निकल रही है। और अभी के लिए ऑल ग्राउंड डिमन वो सभी के सामने ये शो कर रहा था कि Xiao yan के अटैक से उसे कुछ भी नहीं हुआ है, लेकिन अभी के लिए उन लोगों को कहा पता था कि Xiao yan के ये अटैक ने ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट के कहाँ कहाँ से पिछवाड़ा फाड़ी है। और अब इसके साथ ही ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट वहां पर से डिसअपियर होकर Xiao yan की तरफ बढ़ने लगता है। और जब Xiao yan all ground demon ghost को अपनी तरफ आता हुआ देखते हैं तो वो अपनी बोनस को निकालकर वहां पर से गायब हो जाता है। अब जैसे ही Xiao yan वहां पर से गायब होता है तो हम देखते हैं वहां पर ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट का एक बड़ा सा गला बड़ी तेजी से Xiao yan की तरफ बढ़ रहा था, लेकिन Xiao yan पहले ही वहां से निकल गया था।
और जब वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट ये देखता है कि उसका ये अटैक खाली गया तो वो कहता है कि ये लड़का बहुत ही ज्यादा मछली की तरह स्लीपी है। और इसके साथ ही वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट एक बार फिर से Xiao yan पर एक और अटैक करने लगता है। अब इससे पहले वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट Xiao yan पर अटैक कर पाता, लेकिन फेरी डॉक्टर पीछे से वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट पर अटैक कर देती है अपनी फार्म से। और इसको महसूस करते हुए वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट वापस से लिटिल फेरी डॉक्टर पर काउंटर अटैक कर देता है। अब जैसे ही इन दोनों की फार्म आपस में टकराती है तो एक बहुत ही बड़ा एक्सप्लोजन होता है, जिससे लिटिल फेरी डॉक्टर काफी कदम पीछे चली जाती है और वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट वहीं पर खड़ा था, लेकिन उसकी बॉडी पूरी तरीके से कांप गई थी। लेकिन वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट यहाँ पर भी नहीं रुकता, वो Xiao yan के पीछे पड़ जाता है और वो अभी जल्दी से जल्दी Xiao yan को किल करना चाहता था और उसे अभी के लिए उसे किसी भी चीज की परवाह नहीं थी, ना तो लिटिल फेरी डॉक्टर की और ना ही जियानन एकेडमी की। और अब Xiao yan ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट को अपनी तरफ आता हुआ देखकर और अपने ऊपर अटैक करता हुआ देखकर Xiao yan अपने थ्री थाउजेंड लाइटनिंग मूवमेंट का और बोनिंग्स का यूज करते हुए ऑल ग्राउंड डिमन गोस्ट के सभी के अटैक को अच्छे से डॉज कर पा रहा था। और Xiao yan की स्पीड इतनी ज्यादा थी कि वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट के पकड़ में ही नहीं आ रहा था। अब इधर लिटिल फेरी डॉक्टर आसमान में इस तमाशा को देखकर बहुत ही ज्यादा गुस्से में आ गई थी और वो Xiao yan को बचाने के लिए अपनी कुछ हैंडशीट बनाने लगती है, जिससे कि लिटिल फेरी डॉक्टर की औरा बहुत ही ज्यादा बढ़ने लग गई थी। और फिर हम देखते हैं Xiao yan को जो कि वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट के हर अटैक से बचे जा रहा था, लेकिन तभी little fairy doctor wall ground demon ghost के पीछे फेयर हो जाती है, जिसे देखकर वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट काफी ज्यादा सरप्राइज में वहीं पर रुक जाता है और वो कहता है कि तुम्हारी औरा इस तरह से इतने ज्यादा बढ़ कैसे गया, लेकिन जैसा भी वो तुम्हारा औरा और तुम्हारी स्ट्रेंथ अभी भी मुझसे बहुत ही ज्यादा कमी है। और अब इधर दूसरी तरफ सब लिटिल फेरी डॉक्टर की बढ़ती हुई स्ट्रेंथ को देखकर गुस्से में खुद से कहता है कि लगता है कि लिटिल फेरी डॉक्टर ने अपनी वेफुल बिजनेस बॉडी का यूज फिर से कर लिया है और अगर ऐसे ही चलता रहा तो लिटिल फेरी डॉक्टर की वेफुल बिजनेस बॉडी एक साल में नहीं बल्कि कुछ सात से आठ महीने में ही अरप्ट हो जाएगी। और जब लिटिल फेरी डॉक्टर Xiao yan की एक्सप्रेशन देखती है तो वो कहती है कि इस कमीने बुड्ढे वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट को मुझ पर छोड़ दो, तुम परेशान ना हो। जिस पर Xiao yan कहता है कि तुम बस इसको थोड़ी देर के लिए रोक कर रखो, बाकी फिर मैं इसको बाद में संभाल लूंगा। अब ये सुनकर लिटिल फेरी डॉक्टर Xiao yan की आंखों में देखती है और अभी के लिए Xiao yan गुस्से में पूरी तरीके से पागल हो चुका था और वो थोड़ा सा भी सब्र नहीं कर सकता था। वो वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट के सामने अपेयर होकर वो वॉल ग्राउंड डिमन गोस्ट को लगातार ही लगातार ही बजाने लगता है और उसे दूर फेंक देता है। और फिर वो जल्दी से जाकर लिटिल फेरी डॉक्टर को गले से लगा लेता है और वो कहता है कि अगर ये वीडियो खत्म नहीं होता तो मैं तुम्हें किस भी कर लेता। और अब Xiao yan और लिटिल फेरी डॉक्टर ने कर ली है किस। और आप लोग इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही मत करना मिस। और वीडियो यहाँ तक देख ही लो तो चुम्बन चाटी करते करते वीडियो को लाइक भी कर देना। और इसका नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही जल्द आने वाला है, तब तक के लिए बाय बाय, ट्रेस यू, खाओ पियो और मस्त रहो।